गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम ड्राइंग करने वाले हैं sea water. इसके लिए आप सबसे पहले एक बॉटम की तरफ लाइन बनाएंगे। इसके बाद हम बुशेस बनाएंगे नीचे की तरफ। इस तरीके से आप बुशेस बना लेंगे। कुछ स्टोन्स बनाएंगे। इस तरीके से नीचे वाला पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। इसके बाद चिल्ड्रन जो ब्लैंक स्पेस है ऊपर की तरफ, यहाँ आपको अलग-अलग तरह की फिशेस ड्रॉ करनी है।
इसके बाद fish के बबल्स बनाने हैं ऊपर की तरफ उड़ते हुए। इस तरीके से आप इसमें फिशेस ड्रॉ कर लेंगे। चिल्ड्रन, आप ये फिशेस अपने तरीके से भी बना सकते हैं। जो फिशेस मैंने बनाई है उसे कॉपी करना ज़रूरी नहीं है। आप चाहें तो आप इससे अलग तरीके की फिशेस भी ड्रॉ कर सकते हैं। इसके बाद इसमें हम कलर करने वाले हैं और कलर करने से पहले इसकी आउटलाइन करेंगे। इस तरीके से आउटलाइन करने के बाद चिल्ड्रन हम कलर करने वाले हैं। सबसे पहले हम बुशेज में कलर करेंगे। इसके लिए आप डार्क ग्रीन लेंगे और इसे बुशेज के नीचे की तरफ लाइट लाइट चलाना है और इसे आधे तक चलाएं सिर्फ। इसे डार्क नहीं चलाना है, लाइट चलाना है। इस तरीके से चलाने के बाद आप लाइट ग्रीन कलर लेंगे और उसे पूरी बुश में डार्क चलाएंगे। इस तरीके से बुशेज में कलर कर लेंगे। बुशेज में कलर करने के बाद आप स्टोन में ब्राउन कलर कर लेंगे और नीचे जो ग्राउंड एरिया है उस पर आप ऑरेंज कलर कर लेंगे। इसे आप बुशेज के चारों तरफ आउटलाइन करें, स्टोन के चारों तरफ आउटलाइन करेंगे इस तरीके से। उसके बाद आप कलर अप्लाई करेंगे ग्राउंड एरिया में, जिससे ये कलर स्टोन और बुशेज में ना जा पाए।
इस तरीके से ऑरेंज कलर करने के बाद आप यहाँ वाटर में कलर करेंगे। इसके लिए आप लाइट ब्लू कलर ले लेंगे। लाइट ब्लू कलर को आपको सीधा नहीं चलाना है, इसको साइड से चलाना है, यानी लाइट कलर चलाना है आपको। देखिए बिल्कुल मैंने स्लिप मोड की तरह एक पेंसिल को रख दिया है। उसके बाद में इसे एक जैसा चला रहा हूँ। ये पेंसिल साइड से चल रही है। इसे आपको फिश के अंदर नहीं जाने देना है। इस तरीके से आप लाइट ब्लू कलर पूरे में घुमा लेंगे। अगर आपका ब्लू कलर ज़्यादा ही लाइट दिखे तो आप दो या तीन बार वापस से उसे कर सकते हैं। इसके बाद बबल्स हैं, बबल्स में लाइट ब्लू को चलाएं, उसको डार्क चला लें। ये सारे बबल्स मैं कर रहा हूँ डार्क चला के। बबल्स में कलर हो जाने के बाद आप वाटर वेव बनाएंगे जो इसी लाइट ब्लू से करेंगे। बहुत ज़्यादा वाटर वेव्स नहीं बनानी है। इस तरीके से वाटर वेव्स बनाने के बाद आपको जो भी फिशेस अब बची हुई है इनमें अच्छे से कलर करना है। ये कलर आप अपनी चॉइस के कलर करेंगे, मैं भी कलर करके बता रहा हूँ।
इस तरीके से आप कलरफुल फिश बना सकते हैं, उसमें डिज़ाइंस कर सकते हैं। बाकी जो फिश बनी हुई है इसमें आप अपनी चॉइस से कलर करेंगे। चिल्ड्रन, इस तरीके से आप कलरफुल फिशेस बनाएंगे। आप अपनी चॉइस से डिज़ाइन करें, आप अपनी चॉइस से कलर करें। Thank you children.